दोस्तों, आप सभी का Onlytopstudy में स्वागत है। आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं भारत के प्रमुख मंदिरों से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जो कि परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, प्रमुख मंदिर से संबंधित कोई ना कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल जाता है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिएगा। इस वीडियो में टोटल दोस्तों 80 क्वेश्चन रहेंगे, तो आप वीडियो के एंड में जरूर बताइएगा कि 80 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं। और लास्ट में जाके दोस्तों 5 क्वेश्चन का एक मैं टेस्ट भी लेने वाला हूं, जिसमें आपको अपना स्कोर बताना है कमेंट बॉक्स में कि 5 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं। देखिए, मैं आपको टॉपिक वाइज पूरी GK, topic wise science, current affair पूरा कवर करा रहा हूं। अगर आप लोग कवर करना चाहते हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन रखिएगा ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप एक भी दिन की वीडियो को मिस ना करें। वीडियो पसंद आने पर दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करिएगा। देखिए, सारी वीडियो के टाइमिंग नोट कर लीजिए और आप हमारी दो ये PDF डाउनलोड करके GK और Science की कंप्लीट कोर्स कवर कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों आपको एक काम और करना है, देखिए पूरी वीडियो के दौरान मैं आपको बहुत सारे मंदिर कवर कराने वाला हूं, तो आप लोगों को ये बताना है कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं और आपके राज्य का दोस्तों फेमस मंदिर कौन सा है, तो ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो को। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सोमनाथ मंदिर दोस्तों कहाँ स्थित है? देखिए सोमनाथ मंदिर दोस्तों कहाँ पर स्थित है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा, यानी कि गुजरात में। देखिए हर एक मंदिर की दोस्तों फोटो दिखाते हुए मैं आपको क्वेश्चन कवर कराऊंगा, तो प्लीज पूरी वीडियो को देखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, ज्वालामुखी मंदिर दोस्तों कहाँ स्थित है? तो देखिए ज्वालामुखी मंदिर दोस्तों कहाँ पर स्थित है, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा आपका बिल्कुल हिमाचल प्रदेश में, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 2 का, तो ये आपको याद रखना है। <clears throat> चलिए तीसरा क्वेश्चन दोस्तों आता है, वीरभद्र मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए वीरभद्र मंदिर दोस्तों ये स्थित है कहाँ पर? आंध्र प्रदेश में। तो आप फोटो में देख सकते हैं दोस्तों वीरभद्र मंदिर को, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, कामाख्या मंदिर कहाँ स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये कई बार एसएससी में पूछा जा चुका है क्वेश्चन और कई अदर एग्जाम में भी आ चुका है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा कामाख्या मंदिर दोस्तों गुवाहाटी में स्थित है। गुवाहाटी यानी कि कहाँ पर दोस्तों? असम में स्थित है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, नैना देवी मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए नैना देवी जो मंदिर है दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये कहाँ पर है दोस्तों? हिमाचल प्रदेश में, यानी कि पांचवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बी रहेगा। देखिए कम से कम समय में मैं आपको पूरे 80 क्वेश्चन कवर करा दूंगा, बस आपको हर एक मंदिर को देखना है और समझना है दोस्तों मंदिर को देखते हुए कि किस राज्य में है। अगला क्वेश्चन दोस्तों मीनाक्षी मंदिर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। जितने भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन होंगे मैं उन पर डबल वी मार्क कर दूंगा, तो याद रखिएगा। मीनाक्षी मंदिर भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है और ये कहाँ पर है दोस्तों? मदुरै, यानी कि कहाँ पड़ता है दोस्तों ये? तमिलनाडु में, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 6 का राइट आंसर डी रहेगा, तमिलनाडु मदुरै।
क्वेश्चन नंबर सेवन आते हैं दोस्तों, रथ मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए रथ मंदिर दोस्तों बिल्कुल रथ जैसा है और ये कहाँ पर स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा महाबलीपुरम। और महाबलीपुरम दोस्तों कहाँ पर है? तमिलनाडु में। तो ये पॉइंट भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सबरीमाला मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए सबरीमाला मंदिर दोस्तों कहाँ पर स्थित है? यह स्थित है केरल में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर एट का। तो ये आपको याद रखना है। फोटो में आप लोग देख सकते हैं सबरीमाला मंदिर को। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, श्री विजय विट्ठल मंदिर कहाँ स्थित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही है हम्पी में। और हम्पी दोस्तों कहाँ पर? कर्नाटक में पड़ता है। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, बद्रीनाथ धाम कहाँ स्थित है? देखिए एक कमेंट और करना है आप लोगों को दोस्तों, बताना है कि वीडियो आपको कैसी लग रही है, ठीक है। मतलब आप वीडियो पूरी देख देख लीजिए सबसे पहले और बाद में बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? उत्तराखंड, यानी कि बद्रीनाथ धाम दोस्तों कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, श्रीपुरम गोल्ड टेम्पल कहाँ स्थित है? देखिए गोल्ड टेम्पल से संबंधित दो क्वेश्चन बनते हैं, दोनों बताऊंगा। श्रीपुरम गोल्डन टेम्पल कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा तमिलनाडु में। और आप लोग मंदिर को देख सकते हैं दोस्तों, कितना खूबसूरत मंदिर है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारहवां है, स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए जो स्वर्ण मंदिर मैं आपको बता रहा हूँ, इसको दोस्तों एक और नाम से जाना जाता है। और दूसरा नाम क्या है दोस्तों स्वर्ण मंदिर का? हरमिंदर साहिब, हरमिंदर साहिब के नाम से भी जाना जाता है। और ये दोस्तों कहाँ पर है? अमृतसर पंजाब में। तो ये आपको याद रखना है, Amritsar Punjab is the right answer question number twelve का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, अमरनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो अमरनाथ मंदिर दोस्तों कहाँ पर है? तो ये सभी बच्चों को पता होना चाहिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, अक्षरधाम मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए अक्षरधाम मंदिर दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नई दिल्ली में। तो ये आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और देखिए अक्षरधाम मंदिर दोस्तों काफ़ी बड़ा और बहुत ही सुंदर है, तो यहाँ पर मैं घूमने भी गया हूँ, तो इसलिए थोड़ा सा आपको बता रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है दोस्तों, लोटस टेम्पल कहाँ स्थित है? देखिए लोटस टेम्पल भी दोस्तों काफ़ी सुंदर है और यहाँ पर भी मैं गया हूँ, तो नई दिल्ली इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि D is the right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, योगिनी मंदिर कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बताएगा, योगिनी मंदिर दोस्तों खजुराहो मध्य प्रदेश में स्थित है, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा खजुराहो। जरूर याद रखिएगा दोस्तों, मध्य प्रदेश में पड़ता है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, माता वैष्णो देवी मंदिर कहाँ स्थित है? मेरे प्यारे दोस्तों ये हर एक बच्चे को पता होगा। और माता वैष्णो देवी दोस्तों कहाँ स्थित है और कितने बच्चे यहाँ पर घूमने गए हैं? मेरे, मेरे को लगता है एट्टी टू नाइन्टी परसेंट तो गए होंगे। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा कटरा। कहाँ पर पड़ता है दोस्तों कटरा? जम्मू कश्मीर। तो ये आपको याद रखना है। और देखिए जय माता दी लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में भाई, माता वैष्णो देवी जी के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर एट्टीन आता है दोस्तों, गंगा सॉरी गंगोत्री मंदिर और यम, यमुनोत्री मंदिर कहाँ स्थित है दोस्तों? ये स्थित है कहाँ पर दोस्तों? बिल्कुल उत्तराखंड में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, रामेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए रामेश्वर मंदिर दोस्तों ये स्थित है तमिलनाडु में, यानी कि डी राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, दिलवारा जैन मंदिर कहाँ स्थित है? तो दिलवारा जैन जैन मंदिर दोस्तों ये स्थित है माउंट आबू, कहाँ पर दोस्तों पड़ता है? राजस्थान में। देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी बड़ा मंदिर है ये और बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है दिलवारा मंदिर से रिलेटेड क्वेश्चन, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, खजुराहो मंदिर कहाँ स्थित है? खजुराहो से संबंधित भी दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए खजुराहो मंदिर दोस्तों आपका मध्य प्रदेश में है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सांची का स्तूप कहाँ स्थित है? देखिए सांची का स्तूप मेरे प्यारे दोस्तों स्थित है कहाँ पर? मध्य प्रदेश में, तो ये आप लोग देख सकते हैं सांची के स्तूप को। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हिडिंबा देवी मंदिर कहाँ स्थित है? हिडिंबा देवी मंदिर दोस्तों जल्दी से बताइएगा। और यहाँ पर भी मैं गया हूँ और हिडिंबा देवी दोस्तों मंदिर हिमाचल प्रदेश में है, तो ये आपको याद रखना है। अच्छा ये भी बता सकते हैं आप लोग, आप किस किस मंदिर में आप घूमने गए हैं, ठीक है, जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों ट्वेंटी फोर, द्वारकाधीश मंदिर कहाँ स्थित है दोस्तों? द्वारकाधीश मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? आ, बिल्कुल सही है, राइट आंसर दोस्तों गुजरात हो जाएगा, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, महाबोधि मंदिर कहाँ स्थित है? तो महाबोधि मंदिर दोस्तों कहाँ पर स्थित है? यह स्थित है दोस्तों बिहार में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का, तो याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, चूहों के मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए इस मंदिर में दोस्तों बहुत सारे चूहे हैं और इस मंदिर को एक और नाम से जाना जाता है, बताइएगा जल्दी से किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? करणी माता का मंदिर के नाम से जाना जाता है। और ये दोस्तों पड़ता है कहाँ पर? बीकानेर राजस्थान में, यानी कि राइट आंसर दोस्तों सी रहेगा, ये आपको याद रखना है भाई, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, रमप्पा मंदिर कहाँ स्थित है? मेरे प्यारे दोस्तों ये पड़ता है कहाँ पे? तेलंगाना में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा option B is the right answer question number twenty seven का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, राजा रानी मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए राजा रानी मंदिर दोस्तों कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है दोस्तों भुवनेश्वर, बिल्कुल सही है। कहाँ पर पड़ता है दोस्तों? उड़ीसा में, तो ये आपको पॉइंट याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, बाबा बाल बालक नाथ मंदिर कहाँ स्थित है?
तो बाबा बालकनाथ मंदिर दोस्तों कहाँ पर है? ये भी दोस्तों कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में, यानी कि क्वेश्चन नंबर 29 का राइट आंसर सी हो जाएगा। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछने जा रहा हूँ, कोणार्क सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, कोई भी एग्जाम नहीं दोस्तों बचा होगा अभी तक जिस एग्जाम में ये क्वेश्चन ना पूछा गया हो। कोणार्क सूर्य मंदिर दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों उड़ीसा में, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का, याद रखिएगा भाई। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ पर है दोस्तों? बिल्कुल सही है, हम्पी। कहाँ पर पड़ता है? कर्नाटक, यानी कि ऑप्शन दोस्तों सी राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन बनता है दोस्तों, रघुनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए रघुनाथ मंदिर दोस्तों स्थित है जम्मू कश्मीर में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, गोमतेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो गोमतेश्वर मंदिर दोस्तों ये है कहाँ पर? कर्नाटक में, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, कैलाश मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए दोस्तों मैं फटाफट आपको कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कवर करा देता हूं, और मेरा मोटिव दोस्तों ये रहता है कि अगर आपने मेरी वीडियो एक बार स्टार्ट कर दी और पूरी वीडियो देख ली तो आपको कोई भी दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े। दोस्तों अगर आपको ये चीज़ अच्छी लगती है, हमारी मेहनत आपके लिए जो लगातार कर रहे हैं अच्छा लगता है, तो प्लीज़ इस वीडियो को मैक्सिमम स्टूडेंट तक जरूर शेयर कर दिया करें, ताकि हमारी भी थोड़ी हेल्प हो सके, हम भी ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक दोस्तों पहुँच सके। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा एलोरा, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। और ये कहाँ पर दोस्तों? महाराष्ट्र में, ये आपको याद रखना है। देखिए कई बार बीच में तबीयत भी खराब हो जाती है ना, उसके बावजूद भी आपको वीडियो लगातार मिलती है, ऐसा कभी भी नहीं होता है कि वीडियो ना मिले। उसके बावजूद भी अगर हम आपसे एक दो बार बोल देते हैं कि वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और वो इसलिए बोलते हैं दोस्तों कि आप लोग कहीं ना कहीं कमी करते हैं, अगर कमी ना करें तो मैं कभी भी ना बोलूँ, ठीक है ना। तो बहुत बार मेहनत करने के बाद में जब रिजल्ट नहीं मिलता दोस्तों बोलना पड़ता है, ठीक है। तो इस चीज़ का कोई बुरा ना माना करे कि कमेंट बॉक्स में फिर उल्टा सीधा आप बोलते रहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, भीम शंकर ज्योतिर्लिंग मंदिर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल डाकनी, यानी कि दोस्तों महाराष्ट्र में, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, सासू सॉरी सास बहू मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए सास बहू मंदिर भी कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा उदयपुर राजस्थान, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सिद्धि विनायक मंदिर कहाँ स्थित है? तो सिद्धि विनायक मंदिर दोस्तों कहाँ पर है? राइट आंसर हो जाएगा मुंबई, यानी कि महाराष्ट्र, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, ओणांकेश्वर ज्योतिर्लिंग मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा इंदौर, और यह पड़ता है दोस्तों मध्य प्रदेश में, यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, जगन्नाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए जगन्नाथ मंदिर दोस्तों ये स्थित है पुरी, और ये दोस्तों उड़ीसा में पड़ता है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए रहेगा, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, यादाद्री मंदिर कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? यदाद्री मंदिर तेला, तेलंगाना में स्थित है, यानी कि ऑप्शन दोस्तों सी राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, काशी विश्वनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए काशी विश्वनाथ मंदिर दोस्तों वाराणसी उत्तर प्रदेश में स्थित है, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। अगला क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, दक्षिण वर काली मंदिर कहाँ स्थित है? तो दक्षिणेश्वर दोस्तों काली मंदिर कहाँ स्थित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कोलकाता, यानी कि पश्चिम बंगाल में, तो ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नटराज मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए नटराज मंदिर दोस्तों स्थित है तमिलनाडु में, यानी कि ऑप्शन दोस्तों सी राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, रामनाथ स्वामी मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए रामनाथ रामनाथ स्वामी मंदिर आपका कहाँ पर स्थित है? रामेश्वरम, यानी कि दोस्तों पड़ता है तमिलनाडु में, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हेमकुंड साहिब कहाँ स्थित है? दोस्तों हेमकुंड साहिब कहाँ स्थित है? तो यह चमोली उत्तराखंड में, यानी कि ऑप्शन दोस्तों बी राइट आंसर रहेगा, चमोली दोस्तों उत्तराखंड। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, तिरुपति बालाजी श्री वेंकट वेंकटेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा चित्तौड़ आंध्र प्रदेश, यानी कि option C is the right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों, मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग मंदिर कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, बिल्कुल सही उत्तर क्या है? आंध्र प्रदेश, जितने स्टूडेंट ने यहाँ पे आंसर लगाया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मुरुदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है कहाँ पर? बिल्कुल कर्नाटक में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों, बौद्ध मंदिर दांत का मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कैंडी श्रीलंका। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, ये श्रीलंका में है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत का पहला इस्कॉन मंदिर जो कि श्री कृष्णा बलराम मंदिर भी कहा जाता है दोस्तों, कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है मेरे प्यारे दोस्तों उत्तर प्रदेश में, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है कि प्रसिद्ध विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल उत्तर प्रदेश में, यानी कि राइट आंसर आपका सी रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, एरावेन देव मंदिर कहाँ स्थित है? तो एरावन देव मंदिर दोस्तों ये कहाँ पर है? बिल्कुल सही है, बैंकॉक में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 52 का और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सौर मंदिर यानी कि तट मंदिर भी जिसको कहा जाता है कहाँ स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा महाबलीपुरम, जो कि कहाँ पर पड़ता है दोस्तों? तमिलनाडु में, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, केदारनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही है, Uttarakhand is the right answer, यानी कि ऑप्शन सी आपका सही उत्तर रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए विरूपाक्ष मंदिर दोस्तों ये कहाँ पर है? बिल्कुल पटकल दोस्तों पड़ता है कर्नाटक में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 55 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों, शुक्रेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो शुक्रेश्वर मंदिर दोस्तों ये पड़ता है कहाँ पर? गुवाहाटी असम में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, वराह लक्ष्मी नरसिम्हा मंदिर कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल आंध्र प्रदेश विशाखापट्टनम दोस्तों राइट आंसर रहेगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों बनता है, मामा भांजा मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए मामा भांजा मंदिर दोस्तों कहाँ पर है? ये आपका छत्तीसगढ़ में, बारसूर छत्तीसगढ़ दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर रहेगा, यानी कि B is the right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, दक्षिण दक्षिण मूर्ति मंदिर कहाँ स्थित है? दक्षिणा मूर्ति, तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वडोदरा गुजरात में, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 59 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मार्तंड सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो मार्तंड दोस्तों सूर्य मंदिर ये स्थित है कहाँ पर? जम्मू कश्मीर में। फोटो आप लोग देख सकते हैं, ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, उनाकोटी गुफा मंदिर कहाँ स्थित है? तो उनाकोटी गुफा मंदिर दोस्तों ये है आपका त्रिपुरा में, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, एलिफेंटा की गुफाएं कहाँ स्थित है? देखिए एलिफेंटा की गुफाएं दोस्तों कहाँ पर स्थित है? यह स्थित है मुंबई महाराष्ट्र में, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग मंदिर कहाँ स्थित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा उज्जैन, मध्य प्रदेश में, यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ब्रह्मजी मंदिर कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा पुष्कर, पड़ता है राजस्थान में, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, वृद्धेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए ये पड़ता है दोस्तों तंजोर, यानी कि कहाँ पर पड़ेगा तंजोर? तमिलनाडु में, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ब्रजराज प्रयोग सॉरी पेरुमाल मंदिर कहाँ स्थित है?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? पेरुमाल मंदिर दोस्तों ये स्थित है कांचीपुरम और ये पड़ता है दोस्तों तमिलनाडु में, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, मालपुरम मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों ये भी आपका कहाँ पर है? तमिलनाडु में, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, दशावतार मंदिर कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश में, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों, तुंगनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये पड़ता है दोस्तों चमोली, और चमोली कहाँ पर है? उत्तराखंड में, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, प्रेम मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए प्रेम मंदिर दोस्तों कहाँ पर है? ये पड़ता है दोस्तों वृंदावन, जहाँ ये दोस्तों उत्तर प्रदेश में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, वृंदावन उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हजारा राम मंदिर कहाँ स्थित है? हजारा राम मंदिर दोस्तों यह है हम्पी कर्नाटक में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है, अंकोर वाट मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये है दोस्तों कहाँ पर? कंबोडिया, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर रहेगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, वृंदावन चंद्रदेव मंदिर कहाँ स्थित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उत्तर प्रदेश, यानी कि A is the right answer. अगला क्वेश्चन है, वेंकुट पेरुमल मंदिर कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु, कांचीपुरम तमिलनाडु इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, एकाशम मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों ये आपका स्थित है कहाँ पर? महाबलीपुरम तमिलनाडु में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का भी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कंदारिया महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है मेरे प्यारे दोस्तों मध्य प्रदेश में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, गढ़ कालिका मंदिर कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा मध्य प्रदेश उज्जैन में, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, लिंगराज मंदिर कहाँ स्थित है? तो देखिए लिंगराज मंदिर दोस्तों स्थित है भुवनेश्वर उड़ीसा में, ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, जीन माता मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है मेरे प्यारे दोस्तों राजस्थान में, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, कैलाशनाथ मंदिर कहाँ स्थित है?
तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये है आपका कहाँ पर? कांचीपुरम, और राइट आंसर रहेगा कांचीपुरम तमिलनाडु। तो देखिए, अब आप लोग पाँच क्वेश्चन का टेस्ट जरूर दीजिएगा और पाँच में से आप लोग कितना स्कोर कर पाते हैं पूरी वीडियो देखने के बाद में, तो आपका मैं मतलब मैं बता सकता हूँ कि आप कितना ध्यान से देखें इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, काशी विश्वनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए, तीन सेकंड मिलने वाली है। चलिए भाई, पहला क्वेश्चन का आंसर हो गया होगा, अगर किसी का नहीं हुआ तो वीडियो को पॉज कर लीजिएगा। योगिनी मंदिर दोस्तों कहाँ स्थित है? फटाफट बताइए। और अगर आपको ये टेस्ट वाला पार्ट दोस्तों अच्छा लगेगा तो मैं इसको आगे कंटिन्यू रखूंगा, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि टेस्ट वाला पार्ट कंटिन्यू रखना है या नहीं। तो ये भी आप लोगों ने कर दिया होगा। तीसरा क्वेश्चन आता है, माता वैष्णो वैष्णो देवी मंदिर दोस्तों कहाँ स्थित है? तो I hope कि ये भी आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा। अगला क्वेश्चन आता है, लोटस टेम्पल कहाँ स्थित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों लोटस टेम्पल भी आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा। एंड अक्षरधाम मंदिर दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो टेस्ट आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है कि टेस्ट में कितने क्वेश्चन सही किए हैं। अगर आपने पाँच में से तीन सही किए तो पाँच स्लैश थ्री लिख देना। अगर आप लोगों ने पाँच में से पाँच सही कर दिए तो पाँच में से स्लैश पाँच कर देना। ठीक है, ये थे पाँच क्वेश्चन। अब दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई, एक छोटा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मैंने पूरी वीडियो को देखा है और आपको ये वीडियो कैसी लगी, जैसी भी लगी वो ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ अगर आप लोग रेगुलर देखेंगे तो हमें भी वीडियो बनाने में दोस्तों मज़ा आएगा। खुद भी रेगुलर रहिए, अपने दोस्तों को, भाई बहन को भी रेगुलर रखिए। जो तैयारी कर रहे हैं दोस्तों किसी भी एग्जाम की, आपको हर टॉपिक पर वीडियो देने वाला हूँ Onlytopstudy चैनल पर, कोई टॉपिक नहीं छूटेगा दोस्तों। नेक्स्ट अगले दो से तीन महीने तक लगातार आपको बिल्कुल इन सभी टाइमिंग पर वीडियो मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचते रहेंगे। इस वीडियो को लाइक करके अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर कर देना। ये दो PDF डाउनलोड करके आप लोग कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर GK और Science की, और आप हमें इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, केवल What's App Message करना है। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए।